हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे भाई। आज की क्लास में हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जब भी आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम या फिर कोई एंट्रेंस एग्जाम देते हो तो आपको ये क्वेश्चन वहाँ पर देखने को मिलते ही हैं, क्योंकि लगातार कई साल से वो यही सब सवाल पूछ रहे हैं एग्जाम में। तो बिना देर किए शुरू करते हैं क्वेश्चन, और उससे पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि आने वाले सारे अपडेट और कब पेपर आ रहा है, कब एंट्रेंस एग्जाम होगा, ये सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। और जिन बच्चों को इनके आंसर पता है वो मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, और जिनको आते हैं वो ये भी बताना कि आंसर मुझे आते थे, और कौन कहाँ से देख रहा है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो चलिए बेस्ट ऑफ लक, शुरू करते हैं। एक दुकानदार 40 पिनें बेचकर, एक दुकानदार 1 रुपये में 40 पिन बेचकर एक दुकानदार 25% का घाटा करता है। अगर उसको 20% का मुनाफा प्राप्त करना है, 20% का उसको प्रॉफिट लेना है, तो उसे 1 रुपये में कितने पिनें बेचनी होंगी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए बताइए कैसे होगा। सबसे पहले बच्चों आपको क्या करना है, यहाँ पर पता करना है कि 1 रुपये में उसने पिनें खरीदी कितनी, क्योंकि यहाँ पे दिया है कि 1 रुपये में उसने 40 पिन बेची। तो आप मान लीजिए कि उसने 1 रुपये में एक्स पिन वो खरीद कर लेकर आया और 1 रुपये में उसने 40 पिन बेची। ऐसा करने पर उसको जो नुकसान हुआ वो 25% का हुआ। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अगर हम बात करें तो मैंने आपको बताया था कि जब वस्तु में हम प्रॉफिट और लॉस देखते हैं तो कैसे देखते हैं। देखो भाई, एक्स पिन खरीद कर लाया, 40 पिन उसने बेची, तो उसको नुकसान कितनी पिन का हुआ है ये हम पता करेंगे। तो ये हमारा सेलिंग है और ये हमारा कॉस्ट है। जब हम नुकसान की बात होती है, हमें लॉस की बात होती है, तो लॉस हम कैसे निकालते हैं? सेलिंग यानी कि 40 पिन हमने बेची पर खरीद के तो हम एक्स ही पिन लाए थे, तो हमें नुकसान हुआ 40 माइनस एक्स पिन का। और अगर हम यहाँ पे लॉस परसेंटेज की बात करें तो लॉस परसेंटेज में हमारी कितने पिन का लॉस हुआ, जो पिन हमारी लॉस में गई वो, और डिवाइड बाय जो हमने सेल करी, जो हमने सेलिंग में पिन रखी वो, और इंटू 100 होता है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम सोल्व करेंगे तो हमें जो है कितने पिन का लॉस हुआ, 40 माइनस एक्स पिन का हमें लॉस हुआ, means 40 minus x divide by sale हमने कितने पिन की, 40 पिन की 1 रुपीज में, तो 40 पिन हमने सेल की into 100 is equal to 25%। यहाँ से हम इसको सोल्व करेंगे तो 40 minus x is equal to, ये क्रॉस मल्टीप्लाई जो अपॉन में होता है वो इधर जाता है, तो ये 25 इंटू 40 डिवाइड बाय कितना 100। सोल्व करेंगे यहाँ पे 25 चौका 100, 4 दशाम 40, तो 40 minus x is equal to 10, तो minus x is equal to 10 minus 40, तो minus x is equal to minus 30, cancel हुआ, x is equal to 30 आया। मीन्स एक्स 1 रुपये में वो कितने पिन खरीद के लाया था, 30 पिन खरीद के लाया था, और 1 रुपये में उसने 40 बेचे थे, तो उसको 25% का नुकसान हुआ था। अब ये बोल रहा है कि उसे 20% का मुनाफा कमाने के लिए एक ही रुपये में कितने पिन बेचने होंगे। अगर बच्चे यहाँ पे हम मुनाफे की बात करें, समझना अब इस बात को, तो ये जो 1 रुपये वाली पिन वो खरीद के लाया था, 1 रुपये में ये जो 30 पिन उसने खरीदी थी जो हमने अभी निकाला, तो उसको वो 20% का मुनाफा चाहिए, यानी कि अब वो इन पिन को 1 रुपया 20 पैसे में बेचेगा। 20% मुनाफे का मतलब हुआ 1 रुपये का सामान 1 रुपये 20 पैसे में बेचेगा। कितनी? 30 पिन। लेकिन हमसे पूछा गया है कि 1 रुपये में कितनी बेचनी होंगी, तो 1.20 में 30 पिन होंगी, तो ₹1 में निकालने के लिए 30 डिवाइड बाय 1.20, पॉइंट हटाएंगे, ऊपर 2 जीरो चली जाएगी, 0 से 0 कैंसिल, कितना हो गया 300 डिवाइड बाय 12। कैंसिल करेंगे 3 1 जा 3 0 0, 3 4 जा 12, 4 से 100 कैंसिल होंगे 25। तो 1 रुपये में उसको 25 पिन बेचनी होगी। जब वो 1 रुपये में 25 पिन बेचेगा तब उसको 20% का क्या हो जाएगा, प्रॉफिट। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर। उम्मीद करता हूं बच्चों आपको क्लियर होगा। फिर से समझ लीजिए, 1 रुपये में 40 पिन बेचकर 25% का नुकसान हुआ, तो पहले मुझे निकालना पड़ेगा कि 1 रुपये में वो कितने पिन खरीद के लाया। तो हम मान लेंगे कि 1 रुपये में वो एक्स पिन खरीद के लाया, नुकसान कितने का हुआ, 40 पिन उसने बेची, तो 40 में से एक्स को माइनस कर देंगे तो ये हमें नुकसान वाली पिन आ जाएंगी जितना हमारा नुकसान हुआ था। और लॉस परसेंटेज इक्वल टू होता है जितनी हमारा पिन का लॉस हुआ वो और डिवाइड बाय जितनी हमने सेल करी पिन वो इंटू 100 होता है। इसी के अकॉर्डिंग 40 माइनस एक्स अपॉन 40 into 100 equal to 25 रख के हमने इसको सोल्व किया और एक्स इक्वल टू हमारा 30 आ गया। अब एक्स इक्वल टू 30 आया, मीन्स 1 रुपये में वो 30 पिन परचेज करके लाया था, लेकिन उसको 20% का चाहिए प्रॉफिट। तो 1 रुपये पे अगर 20% निकालोगे तो 1.20 हो जाएगा। इतने रुपये का वो सोल्व करेगा 30 पिन, तब जाके उसको 20% का मुनाफा होगा। लेकिन हमें तो बताना 1 रुपये में कितना, तो 1 रुपये 20 पैसे में 30 पिन उसने बेची, तो 1 रुपये में कितने बेचेगा, 30 को डिवाइड कर देंगे 1.20 से, सोल्व करने पर 25 पिन हमारा आ जाएगा। क्लियर बच्चों, या कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। अगला सवाल देखिए, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। साधारण ब्याज की दर पर निवेशित एक धनराशि 8 वर्षों में 3 गुना हो जाती है, तो यह धनराशि 20 वर्षों में कितना गुना हो जाएगी। ध्यान रखना ये साधारण ब्याज के लिए है, तो इसके लिए हम फॉर्मूला यूज करेंगे। याद रखना इसको कि कोई धनराशि अगर T1 वर्षों में n गुना हो जाती है तो वही राशि T2 वर्षों में m गुना हो जाएगी। ठीक है, तो इसके लिए हमारा फॉर्मूला होता है बच्चे कि T1 upon T2 is equal to, ये जो n गुणा हो रहा है ना, तो इसको लिखेंगे n minus 1 upon में m गुणा हो जाती है T2 वर्षों में, सो m minus 1। बस इतना सा आपको याद रखना है, चुटकियों में क्वेश्चन को हल कर दोगे। कोई धनराशि 8 वर्षों में थी तो 8 और कितना T2 कितना हमारे पास 20 is equal to n minus 1 कितना है 3 गुणा, सो n की वैल्यू 3 हुई, 3 माइनस 1 2 अपॉन में m minus 1, जो कि मुझे निकालनी है कितनी गुणा हो जाएगी। यहाँ से बच्चे हम इसको सोल्व कर सकते हैं, 4 दूनी 8 और 4 पंजे 20, तिरछी गुणा करेंगे यहाँ पे तो 2 2 की m से करेंगे, 2 into m minus 1 is equal to 5 की 2 से करेंगे, 5 2 जा 10, तो m minus 1 is equal to 2, यहाँ पे मल्टीप्लाई में है ब्रैकेट के बाहर, इधर करेंगे तो डिवाइड में चला जाएगा, 10 अपॉन 2, 2 5 जा 10, तो m minus 1 is equal to 5, m is equal to minus 1 है, इधर आके प्लस का 1 हो जाएगा, तो 1 plus 5 m is equal to 6, तो वही धनराशि 20 वर्षों में 6 गुना हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर। बहुत ही सिंपल सा मेथड था, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। बस ये ध्यान रखना, कोई राशि अगर T1 वर्षों में n गुना हो जाती है तब वही राशि T2 वर्षों में m गुना हो जाएगी। तो इसके अनुसार T1 upon T2 up n minus 1 upon m minus 1, इसमें वैल्यू रखो और आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, वह राशि जो 2 वर्षों में 8% वार्षिक ब्याज दर से चक्रवृद्धि ब्याज से 8,748 हो जाती है, वो राशि क्या होगी। देखो यहाँ पे 2 वर्षों के लिए कहा है और हमसे मूलधन पूछ रहा है, मीन्स प्रिंसिपल अमाउंट हमारी क्या होगी, हमें ये बताना है। बहुत ही आसान सा है। हमें जो भी चक्रवृद्धि ब्याज दिया है, जो भी अमाउंट दी है, कितनी दी हुई है यहाँ पे अमाउंट 8748, इसमें हमें क्या करना है, जो अमाउंट है 8748 इसमें मल्टीप्लाई करनी है। कितनी दर है आपकी 8% वार्षिक और 2 वर्षों के लिए, तो अगर 2 वर्षों के लिए है तो आपको 2 बारी 100 से इसमें मल्टीप्लाई करनी है। 2 वर्षों के लिए है तो 2 बारी 100 से multiply, 100 into 100 and divide by, अगर 8% है तो 100 में 8 प्लस करेंगे क्योंकि बढ़ता है ना इसमें, तो 108 इंटू 108। चलिए इसको सोल्व करते हैं और हमारा आंसर यहाँ से आ जाएगा। कैंसिल करेंगे हम इसको, 8 से कर लेते हैं, 9 से, 9 1 ज़ा 9 और कितना बचा 1, 9 2 ज़ा 18। अब इसको भी हम 9 से कैंसिल करेंगे, 9 से कैंसिल करने पर ये आपको मिलेगा 972। फिर से कैंसिल करेंगे, 12 8 जा 96 और 12 1 जा 12, कितना हो गया 81, 9 9 जा 81 और 12 9 जा 108, 3 3 जा 9, 3 4 जा 12, 4 से 100 को कैंसिल करेंगे तो ये आ जाएगा आपका 25, 25 इंटू 3 75 इंटू 100, 7500 आपका आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर। कभी भी आपको बच्चे यहाँ पे समय दिया जाए, दर दी जाए और यहाँ पे आपको अमाउंट चक्रवृद्धि ब्याज से वो राशि हो जाती है, अमाउंट दी जाए, तो ऐसी कंडीशन में ध्यान रखना बस आपको क्या करना है, प्रिंसिपल is equal to जो भी आपकी अमाउंट है, अमाउंट इनटू में 100 अपॉन 100 प्लस जो भी आपको दर दी जाएगी रेट है और उसकी पावर में आप एन जो आपका समय होगा, एन को हम यहाँ समय से रिप्रेजेंट करते हैं, इसी के अकॉर्डिंग आप सोल्व करोगे आपका आंसर चुटकियों में आ जाएगा। क्लियर बच्चों, या कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना।
किस धन का साधारण ब्याज कितने प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर से 10 वर्षों में धन का 2/5 गुना हो जाएगा। अगर यहाँ पे हमारा ब्याज धन का 2/5 गुना कह रहा है, 2/5 गुना किसका, धन का, ध्यान रखना धन का 2/5 गुना। तो ऐसी कंडीशन में ध्यान रखना, अगर यहाँ पे लिखा है 2/5 गुना और ये हमारा ब्याज है धन का, तो ऐसी कंडीशन में इसके जो ऊपर रखी हुई वैल्यू है ये, इसको हम साधारण ब्याज बोलते हैं, ये हमारा ब्याज गिना जाएगा। और इसके जो नीचे रखी हुई वैल्यू है ये हमारी मूलधन गिनी जाएगी, प्रिंसिपल अमाउंट, और ये हमारा सिंपल इंटरेस्ट गिना जाएगा। हमसे पूछ रहा है किस धन का कितने प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर से, हमें दर निकालनी है। और आप जानते हो बच्चों दर बराबर होता है हमारे पास साधारण ब्याज इंटू में 100 डिवाइड बाय मूलधन इंटू समय। तो इसी के अनुसार अगर मैं इस क्वेश्चन को सोल्व करूंगा तो देखो यहाँ पे साधारण ब्याज कितना है 2। जब भी इस तरह से होगा 2/5 गुना 8/5 गुना 10/12 गुना, तो जो पहली संख्या होगी ये हमारी ब्याज मानी जाएगी और जो इसके बटे वाली संख्या होगी ये हमारी हमेशा मूलधन मानी जाएगी, प्रिंसिपल अमाउंट। तो यहाँ पर हमारा बच्चों ब्याज जो है वो 2 है, 2 इंटू 100 डिवाइड बाय कितना समय लगा 10 वर्षों में, और मूलधन कितना है हमारा 5, तो 5 इंटू 10। इसको हम यहाँ से हल करेंगे तो ये हमारा 10.100 हो जाएगा। 5 से 10 कटेगा, 5 दूनी 10, तो ये 2 दूनी 4, तो बच्चे 4% वार्षिक ब्याज दर से जो धन है, जो ब्याज है वो धन का 2/5 गुना। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर। तो कमेंट बॉक्स में बताओ बच्चों कैसे लगे आपके क्वेश्चन, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे और यही इस तरह के सवाल बार बार पेपर में पूछे जा रहे हैं। तो मेरा एम ये है कि मैं आप लोगों को इनका कंसेप्ट भी बताऊं, साथ ही साथ आपको शॉर्ट ट्रिक भी बताऊं जिससे करेंगे टाइम आपका कम लगे। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर कोई डाउट है या कोई सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में बताना। जिस तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।